Hello everyone, so welcome to my channel in GLAMBEAUTYY'S, myself khushboo singh and I hope you all are doing well. आज की वीडियो में हम बहुत ही आसान तरीका सीखेंगे kanjivaram saree को ड्रेप करने का। तो सबसे पहले तो हम अपना हैक नंबर वन देखते हैं जो कि है पेटीकोट हैक। अब देखिए, बहुत कोई ना इलास्टिक वाली पेटीकोट खरीदने से हिचकिचाते हैं, उनको लगता है कि वो चलने फिरने में कंफर्टेबल नहीं होता। तो अगर आप कॉटन की ही पेटीकोट यूज़ करते हो ना, तो आप यहाँ पे ये हैक ज़रूर देखिए। ये हैक भी आपको बिल्कुल शेप वियर टाइप की ही फील देगी पेटी कॉटन की पेटीकोट में। इसमें बस डोरी को ना आपको फ्रंट पे बांधना है और जितना भी जो आपकी, आप उसको बोल सकते हो चुन या फिर एक्स्ट्रा फैब्रिक जो बचता है, उसको आप ना अपने दोनों साइड के कमर से क्लीन करके ना पीछे कर दीजिए। तो इससे आपको थोड़ा सा ना, ये आप देख सकते हो कमर के पास एक परफेक्ट शेप मिलेगा और शेप वेयर वाली पेटीकोट भी कुछ इसी टाइप की आती है। तो साड़ी की जिस साइड को हम टक करना शुरू करते हैं, यानी कि इसके जस्ट पल्लू की ऑपोजिट वाली पार्ट, ये राइट हैंड साइड से शुरू होता है। राइट हैंड साइड से हम इसको केवल एक बार टक करेंगे और फिर पूरी फैब्रिक को थोड़ा सा टाइट घुमाकर हम अपनी बेसिक राउंड को थोड़ा सा फिटिंग ही रखेंगे और यहाँ पे इसकी एक राउंड कंप्लीट करेंगे। राउंड जैसे ही कंप्लीट हो जाती है उसके बाद जो हिस्सा हमने टक नहीं किया है उस हिस्से को भी हम आराम से टक कर लेंगे। कोशिश ये रहनी चाहिए कि जो हिस्सा टक हो रहा है वो बस कमर के पास जाकर वहाँ पे फैले ना और सॉरी फूले ना और ऐसा ना लगे कि कमर हमारी काफ़ी ज़्यादा चबी है। अब यहाँ पे हम आ जाएंगे अपनी साड़ी की दूसरी एंड पे, यानी कि इसका पल्लू का पार्ट। और जैसे कि मैंने आपको थंबनेल में ही दिखा चुका है कि आज हम अपनी शोल्डर प्लीट को कुछ अलग तरीके से सुई की मदद से बनाना सीखेंगे। तो आप घबराइए मत, सुई बिल्कुल पतली वाली लेनी है, जो बिल्कुल ज़ीरो साइजेस का होता है ना सुई का, वो आपको लेना है, पतला वाला। फैब्रिक आपकी इससे डैमेज भी नहीं होगी। अब सबसे पहले हमें साड़ी का जो ऊपर वाला बॉर्डर होता है इसके बिल्कुल कॉर्नर पे हमें सुई को घुसाना है। अब यहाँ पे बॉर्डर आपको जितना रखना है आप रखिए, मैं तो बॉर्डर के अकॉर्डिंग ही चौड़ाई रखूँगी। वहाँ पे आप केवल एक उंगली रखकर फैब्रिक को मोड़िए और जहाँ पे ये एंड हो रही है वहाँ पे आप अपनी सुई को फिर से इंसर्ट कीजिए और आउट कीजिए। इसी तरीके से एंड पे आप अपनी उंगली रखते चलिए और सुई को घुसाते हुए चलिए। तो इससे क्या होगा ना कि आपकी जो प्लीट्स की चौड़ाई है वो मेंटेन रहेगी, प्लस आपकी प्लीट्स भी इकट्ठा गैदर होते चलेगी। यहाँ पे प्लीट्स के स्लिप होने का कोई चांसेस नहीं है। तो ये तरीका हर किस हर जो किस्म की साड़ियाँ होती हैं, जैसे सैटन की या हेवी पल्लू की, हर एक तरीके की साड़ी में कारगर है।
तो यहाँ पे ऑलमोस्ट मेरी जो फैब्रिक है वो प्लीट में सेट हो गई है। लास्ट वाले जो प्लीट थी ना वो उसमें कपड़ा थोड़ा सा ज़्यादा बच रहा था, दैट्स वाई मैंने इसको थोड़ा सा ना एडजस्ट किया है। अब जहाँ पे हमने पिन लग, सुई लगाया था वहाँ पे हम एक टाका दे देंगे। तो अब मान लीजिए कि साड़ी के आगे की लेंथ को पकड़ते टाइम आपका प्लीट छूट भी जाता है, तो इस टाके की वजह से कहीं ना कहीं आपका प्लीट वैसे का वैसा ही सेट रहेगा। तो अब हम चलिए जितनी लेंथ गैदर करना चाहते हैं उतनी गैदर कर लेते हैं अपनी हाइट के अकॉर्डिंग। बीच बीच में टाका देना सही नहीं रहेगा, उसके लिए मैं यहाँ पे बीच में ना साड़ी क्लिप यूज़ करूँगी। ये केवल आपके फैब्रिक को दबा कर रखती है। तो मैं हर किसी को बोलूँगी कि अगर आप साड़ी पहनती हैं तो आप इस टाइप के क्लिप का भी अपने पास कलेक्शन ज़रूर रखें। अब देखिए मैंने ना कुछ इतना लेंथ इसको यहाँ पे सेट किया है, इसको हाथों से हम थोड़ा सा प्रेस कर देंगे फोल्ड करके, एंड देन अब पीछे से घुमाकर इसको अपनी लेफ़्ट साइड की शोल्डर पे डालेंगे। तो kanjivaram सिल्क की साड़ी होने की वजह से मैं इसकी लेंथ रखूँगी अपने घुटने से नीचे तक। ये बहुत ही रिच लुक देती है और बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव लगती है ये लॉन्ग पल्लू ऐसी साड़ियों में। अब देखिए महंगी साड़ी अगर आपके पास है इस टाइप की तो मैं आपको बोलूँगी कि आप कम से कम सेफ्टी पिन यूज़ कीजिए। जितना कम सेफ्टी पिन आप यूज़ करोगे आपकी साड़ी की लाइफ उतनी ही लॉन्ग रहेगी। तो यहाँ पे मैं ना क्लिप यूज़ कर रही हूँ फिर से, और यहाँ पे इस बार मैं एक्स शेप की क्लिप यूज़ कर रही हूँ क्योंकि इसकी जो ग्रिप होती है ना वो लंबे वाले साड़ी क्लिप की तुलना में थोड़ी सी ज़्यादा होती है, तो इसीलिए इसको मैं इस तरीके से पीछे की तरफ लगा दूँगी। और ये लगता कैसे है ना वो बहुत आसान है इसका लगाने का तरीका। केवल इसका जो एक्स शेप वाला फेस है उस फेस को हमें पुश करना होता है अपने फैब्रिक की तरफ जहां आपको लगाना है, और बस ये लग जाती है। थोड़ा सा सामने की तरफ भी लेंथ लेते हुए हम इसको अपनी ब्लाउज़ के साथ सेट कर देंगे। अब हमें यहाँ पे तो ज़्यादा ग्रिप की ज़रूरत नहीं है, इसलिए मैंने लंबा वाला ही क्लिप यूज़ किया है। आगे की जो प्रोसेस है वो आई गेस आप में से बहुत सारे लोगों को ये ट्रिकी लगती होगी, बट ऐसा कुछ है नहीं। यहाँ पे बस हमें ऊपर वाली बॉर्डर को पकड़ कर ना कमर के पास ले जाना है। अब देखिए जो पिन लगाने का तरीका है हमारे हिप प्लीट को लेकर, वो थोड़ा सा आपको ध्यान देने की ज़रूरत है। तो यहाँ पे क्या होता है ना कि आपकी पूरी की पूरी हिप प्लीट्स की बनावट और उसकी फिटिंग पूरी की पूरी आपकी सेफ्टी पिन पे डिपेंड करती है और लगाने के तरीके पे। तो इसीलिए आप देखिए इसको किस तरीके से लगाना है। हमने जो बेसिक राउंड लगाया था ना, उस लेयर को हमें सेफ्टी पिन में दोबारा नहीं लेना है, हम उस लेयर को डैमेज नहीं करेंगे। तो हम अपनी पेटीकोट के पास जाएंगे, ठीक है। पेटीकोट के पास एक पॉइंट देखकर हम यहाँ पे छोटे-छोटे से प्लीट्स इकट्ठा करेंगे, ज़्यादा नहीं, चार आपकी मैक्सिमम हो सकती है, बट अगर उससे ज़्यादा आप लोगे तो नीचे से साड़ी की लेंथ कम पड़ जाएगी।
तो यहाँ पे पिन लगाने से पहले ना आप एक बार फैब्रिक को उस जगह से भी हटा कर देखिए कि वो सही में टाइट हो रही है या नहीं, फिटिंग आप जितना चाहते हो उतनी है या नहीं। आप जब तक श्योर ना रहो तब तक आप पिन के तरफ मत जाइए, इसको पहले आप सेट कर लीजिए और कोशिश कीजिए एक ही बार में आप यहाँ पे इसको सेफ्टी पिन से सेट कर पाएँ, क्योंकि बार-बार अगर आप पिन खोलोगे लगाओगे तो यहाँ की जो फैब्रिक है ना वो डैमेज हो सकती है, इसके रेशे ख़राब हो सकते हैं। तो इसीलिए आप जब पिन लगाओगे तो वो आपका बिल्कुल, अ, फाइनल डिसीजन होना चाहिए। उसके बाद आप पिन से छेड़छाड़ मत कीजिएगा, पिन को सुई की तरह चलाने की कोशिश कीजिएगा और यहाँ पे जितना भी आप प्लीट बनाए हो उतने बार पिन को आप फैब्रिक में लीजिए ताकि कोई भी प्लीट ढीली ना हो सके। अब यहाँ पे आप बोलोगे कि हमने तो ढीला वाला पेटीकोट यूज़ किया है तो हो सकता है ये पिन के साथ वाप थोड़ा सा इसमें खिंचाव पड़े, तो थोड़ा खिंचाव तो पड़ेगा ही क्योंकि कॉटन का पेटीकोट हमने लिया है। तो इसीलिए आप शुरू से ही पेटीकोट को टाइट रखिए अपने कमर के पास और फिर वहाँ पे पिन लगाइए ताकि आपके साथ ये प्रॉब्लम ना हो कि ये एरिया वापस ढीली पड़ जाए। सेंटर प्लीट बनाने के लिए मैंने लेफ़्ट साइड का ही हिस्सा चुना है और पहले से ही मैं इसमें ना बीच-बीच में एक समान गैप देती हुई चल रही हूँ। तो यहाँ पे आप मेरी सिर्फ उंगलियों पे ध्यान दीजिए कि किस तरीके से मैं प्लीट अरेंज कर रही हूँ। आपको यहाँ पे दिख जाएगा जितने भी प्लीट अरेंज हुई हैं वो सब के सब बाहर की तरफ अच्छे से दिखाई दे रहे हैं। That means ये जो तरीका है वो सबसे बेस्ट है सेंटर प्लीट अरेंज करने का। अब यहाँ पे जब प्लीट अच्छे से आप इकट्ठा कर लेते हो तो इसका पीछे वाला जो एरिया है, कपड़ा है जो पीछे का, उसको भी इकट्ठा बराबर पकड़ कर ना आप वहाँ पे क्लिप लगा दीजिए। हालांकि जब इसका हाफ व्यू आपको मिल रहा था तो आपको प्लीट बिल्कुल अच्छे से दिखाई दे रहे थे, बिल्कुल सेट, लेकिन नीचे वाला जो हिस्सा है ना वो kanjivaram की साड़ियों में सेट नहीं होता जब तक हम इसको करते नहीं हैं। तो इसीलिए आप क्या कीजिए, पहले तो उसको हाफ पकड़िए और उसके बाद नीचे की तरफ ले जाते हुए हर एक प्लीट की डायरेक्शन आप अपने लेफ़्ट हैंड की तरफ कीजिए। आपका लेफ़्ट हैंड वही है जहाँ पे आपने अपने पल्लू को रखा है, जिस कंधे पे, वो आपका लेफ़्ट साइड है। तो पूरी की पूरी प्लीट लेफ़्ट साइड की तरफ अच्छे से घुमाते हुए हम अपने हाथों से ज़ोर से प्रेस करेंगे इसको, ताकि आपको आयरन करने की भी नीड ना हो। अब देखिए साड़ी पहनते पहनते ना आयरन करना एक बहुत ही झंझट का काम होता है और इतना मेहनत और इतना टाइम साड़ी में कौन देने वाला है। मैं तो जब साड़ी पहनती हूँ ना तो मैं उन लोगों के बारे में सोचती हूँ कि साड़ी पहनते पहनते भी आयरन कैसे कर सकते हैं। तो इसीलिए मैं बस अपने ही जो भी मेरे हाथ पैर हैं मैं उसी का इस्तेमाल करती हूँ और कोशिश करती हूँ कि बिल्कुल आयरन वाली ही फिनिशिंग मिले। तो ज़ोर से आपको प्रेस करना है।
इसके बाद धीरे धीरे से इसको सरकाइए ताकि जो आपने प्लीट्स बैठाए हैं वो थोड़े से अच्छे से बैठ सकें। और फिर इसको जहाँ पे आपको टक करना है कर दीजिए, सॉरी जहाँ पे नहीं, इसका टक करने का भी आपके बॉडी में ही एक परफेक्ट वो पॉइंट है। आप इसको बेली बटन के पास देखिए और बेली बटन के पास रखते हुए इसको आप टक कर दीजिए। कई बार ऐसा होता है कि टक करने टाइम ना हमारा जो फैब्रिक होता है वो ऊपर नीचे हो जाता है, जिसकी वजह से जो राइट का फर्स्ट प्लीट होता है वो कई बार मार खा जाता है, या तो वो छोटा हो जाएगा या फिर वो बड़ा हो जाएगा। तो इसीलिए आप कपड़े सुखाने वाली क्लिप को साथ लेकर एक एक करके आप उसको रिमूव कीजिए और फिर टक कीजिए। अब यहाँ पे क्या हो रहा है ना कि मेरी जो kanjivaram की साड़ी है वो सामने से प्लीट जो है वो फुला फुला सा दिख रहा है, तो इसीलिए यहाँ पे हम ना अपनी एक साड़ी पिन का इस्तेमाल करेंगे। ये साड़ी पिन यहाँ पे काफ़ी खूबसूरत भी लग रही है और आपकी सामने से सेंटर प्लीट को भी एक जगह पे इकट्ठा पकड़े रहेगी। अब देखिए मैं ये जो लास्ट वाली सेटिंग होती है ना इसको मैं नहीं कट करना चाहती थी ताकि जो भी बिगनर्स हैं उनको यहाँ पे परफेक्ट गाइड मिल सके, क्योंकि ये पूरी जो ट्यूटोरियल है वो बिगनर्स को ध्यान में रख कर ही बनाई गई है। तो एंड में हमें क्या करना है ना कि इस तरीके से थोड़ी सी सेटिंग कर देनी है। उसके बाद आप कमर में थोड़ा सा कोई भी वेस्ट चेन कैरी कर लीजिए यू शेप बनाते हुए, and then you are ready to get to go. तो यहाँ पे आप देख सकते हो कितने आसानी से हमने अपनी kanjivaram की साड़ी, जिसको कि पहनने से पहले लोग कई बार सोचते हैं, उसको हमने ड्रेप कर लिया। सो आई होप आज की ट्यूटोरियल आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही होगी। मैं मिलती हूँ अपनी अगली नेक्स्ट वीडियो में। So till then take care and bye.